अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नूरानी खबरों में आपका इस्तकबाल है। आज हम आपको लिए चलते हैं बाबा भूरे शाह की दरगाह पर। बाबा भूरे शाह 19वीं शताब्दी के बड़े सूफी संत थे, जिनकी दरगाह gajiyabad में अर्थला गांव के पास है। इसलिए इस दरगाह को अर्थला पीर की दरगाह भी कहा जाता है। हिंडन नदी के किनारे बनी इस दरगाह पर जुमेरात यानी गुरुवार के दिन जियारतगीरों की खासी भीड़ होती है। कहा जाता है कि बाबा भूरे शाह इसी इलाके में अक्सर घूमते फिरते मिल जाते थे और जब लोग उनसे अपनी परेशानियां साझा करते तो उनका या तो बाबा तत्काल समाधान कर देते या फिर कुछ ही दिनों में उसका हल हो जाता। उसके बाद जब बाबा भूरे शाह दुनिया से पर्दा कर गए तो उसी जगह पर उनकी मजार बना दी गई। इमरजेंसी के बाद जब 1978 में एक बार हिंडन नदी में बाढ़ आई तो पूरा इलाका डूब गया, लेकिन नदी के किनारे बनी मजार तक पानी ने अपनी पहुंच नहीं बना पाई, जबकि मजार भी निचले इलाके में ही है। ये घटना इलाकाई लोगों के लिए किसी अजूबे की तरह थी। उसके बाद से ही लोगों में बाबा के प्रति आस्था और विश्वास और बढ़ गया। वैसे तो रोजाना ही यहाँ जियारतगीर आते रहते हैं, लेकिन गुरुवार को ये फेहरिस्त काफी लंबी हो जाती है। अब इस दरगाह का विस्तार भी हो चुका है। दरगाह के पास ही एक मस्जिद है जिसमें आसपास के लोग नमाज अता फरमाते हैं। खासतौर से जुमे की नमाज में यहाँ बड़ी तादाद में नमाजी आते हैं। बाबा भूरे शाह को गुड़ बहुत पसंद थी। यही कारण है कि ziyarat करने आने वाले लोग गुड़ का प्रसाद लाना ज्यादा मुनासिब समझते हैं। कुछ लोगों का मानना है कि वे अपनी परेशानियों को ताले में बंद करके बाबा की दरगाह में छोड़ देते हैं, जिसके बाद उन परेशानियों से उन्हें हमेशा के लिए निजात मिल जाती है। यही कारण है कि यहाँ बड़ी संख्या में ताले लटकते मिलते हैं। कई जियारतगीर मन्नतों का धागा भी बांध कर जाते हैं तो कुछ अपनी परेशानी को कागज पर लिखकर यहाँ टांग देते हैं। बाबा भूरे शाह के मुरीदों की लंबी फेहरिस्त से गुरुवार को यहाँ का नजारा मेले जैसा हो जाता है। खुदा हमें और आपको भी इस दरगाह की ziyarat नसीब फरमाए, आमीन। हमारा वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर करना न भूलें और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल noorani khabaren सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें। खुदा हाफिज।